सो, हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज मैं आपको वीडियो शुरू करने से पहले ये दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये सारे stock high value dividend paying stock हैं। बात करेंगे आज dark secret about dividend paying stock के बारे में। दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि आज से पहले आपने ऐसी वीडियो यूट्यूब पे नहीं देखी होगी और ये वीडियो देखने के बाद डिविडेंड पेइंग स्टॉक के बारे में आपका एक नया नज़रिया जरूर बनेगा। सो, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप कल को कोई रिग्रेट ना फील करें। So without wasting any time let's start the video. So let's move to the point. Example के लिए आज जिस कंपनी को लेकर मैं इस सेक्टर के बारे में बात करने वाला वो है Bharat petroleum corporation. Company no doubt काफ़ी अच्छी है, मैं और आप दोनों जानते हैं। इसके अलावा कंपनी एक काफ़ी अच्छा डिविडेंड अमाउंट भी पे करती है एवरी सिंगल ईयर अपने इन्वेस्टर्स को, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। बट कंपनी का एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि कंपनी ऑन एंड एवरेज अगर बात करें डिविडेंड की तो वो टेन टू ट्वेल्व परसेंट का डिविडेंड पे कर रही है, बट अगर बात करें इनके रिटर्न्स की तो वो लगभग तीस से अट्ठाईस परसेंट का यहाँ पे डाउन ट्रेंड दिखा रही है। मान लीजिए अगर वो दस रुपये दे रही है तो तीस रुपये आपका ले ले रही है, तो ये क्या फ़ायदा हुआ? मुझे बताइए दोस्तों कि ये फ़ायदा क्या हुआ इसमें। और यही एक लौती कंपनी नहीं है, ऐसे और भी काफ़ी सारी कंपनीज है जो कि काफ़ी अच्छा अमाउंट में डिविडेंड पे करती है, बट आप जैसे कि अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे इनका कोई खास अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा बीते एक साल में। ये सारे के सारे डाउन ट्रेंड दिखा रहे हैं, बट स्टिल लोग इस स्टॉक के प्रति बुलिश है ताकि वो स्टॉक को लेकर एक अच्छा डिविडेंड अमाउंट ले सकें। बट मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा कि अगर आप दस रुपये कमा रहे हैं और तीस रुपये गंवा रहे हैं तो इसमें क्या आपका कोई फ़ायदा है? अगर है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने यहाँ तक कि इसके एनुअल रिपोर्ट्स भी पढ़े जिसमें डिविडेंड के बारे में काफ़ी अच्छी तरीके से प्रॉपरली मेंशन था और काफ़ी सारी जगहों पर डिविडेंड को इंक्लूड किया गया था, क्योंकि डिविडेंड पेइंग स्टॉक है तो ये चीज़ें मेंशन रहेगी। और जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कंपनी का डिविडेंड पर शेयर काफ़ी अच्छे तरीके से इंक्रीज हुआ और अभी के टाइम पे लगभग 59 पे चल रहा है, जो कि पर्सनली काफ़ी अच्छी बात है। बट अपार्ट फ्रॉम डिविडेंड मैंने इस कंपनी के फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के बारे में, डेप्ट को कम करने के बारे में, नए इवोल्यूशन लाने के बारे में, प्राइसिंग को टैकल करने की टेक्निक्स, इन्फ्लेशन को बीट करने की टेक्निक्स, इसके बारे में कुछ ज़्यादा मैंने उसमें नहीं देखा। और ये बात सच है। आप खुद सोच के देखिए दोस्तों कि अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो क्या आप केवल दस परसेंट के रिटर्न जो कि डिविडेंड के रूप में आपको मिल रहा है उसके लिए करना चाहते हैं, या फिर लगभग लगभग तीस से चालीस परसेंट या पचास परसेंट का आप रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं on an average in a year. मैं अगर अपना जवाब दूं तो मेरे हिसाब से मैं पचास परसेंट का रिटर्न चाहना चाहूँगा, ना कि दस परसेंट का डिविडेंड, क्योंकि डिविडेंड पे करेगी कंपनी तो उसमें कंपनी को टैक्स देना पड़ेगा पहले नंबर गवर्नमेंट को। और अगर कोई इंडिविजुअल जो कि पाँच हज़ार से ज़्यादा का डिविडेंड अर्न करता है तो उस पर उसे थर्टी परसेंट का टैक्स देना पड़ता है गवर्नमेंट को। सो अल्टीमेटली यहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा होता है वो है गवर्नमेंट का, ना कि हमारा और ना कि कंपनी का। अगर यही पैसा वो हमें ना पे कर कर अपने डेप्ट को कम करे, जो कि अभी के टाइम पे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लगभग छब्बीस हज़ार करोड़ का यहाँ पे डेप्ट है, अगर ये इसे कम करे तो इसके ऊपर लगने वाला इंटरेस्ट ये नहीं पे करेंगी। जो पैसा इनका बचेगा फ्यूचर में उसे ये और अच्छी तरीके से अपने बिजनेस को स्टैब्लिश करने पे लगा सकती हैं, नए नए ऑपरेशंस में लगा सकती हैं, रिसर्च में लगा सकती हैं, नई नई चीज़ों को कैसे टैकल करें, रिवोल्यूशन को कैसे बीट करें, उन सब चीज़ों में लगा सकती हैं।
Rather than giving a dividend, मैं समझता हूँ कि बिजनेस को अपने मजबूत करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कल को यही स्टॉक जो आज आपको 10% के डिविडेंड का लालच दे रहा है, ये चाहे तो 100%, 200% या 1000% का रिटर्न दे सकता है। मुझे आप बताइएगा कि आपको क्या चाहिए। बट अपार्ट फॉर दैट, मैं ये नहीं कहना चाहता कि सारे डिविडेंड पेइंग स्टॉक गलत हैं। एक तालाब गंदा होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस तालाब में रहने वाली सारी मछलियाँ गंदी हैं। मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या आप ऐसा स्टॉक चाहते हैं जो कि अच्छा डिविडेंड भी पे करे और ऑन एन एवरेज एक अच्छे रिटर्न भी आपको प्रोवाइड करके दे। सो मैं आपके लिए जल्दी ही वो वीडियो भी लेके आने की कोशिश करूंगा, बट उसके लिए मुझे आपका कमेंट चाहिए। और यकीन कीजिए दोस्तों, मैं हर एक कमेंट का जवाब देता हूँ। So please don't forget to comment this video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे ही fundamentally strong stocks, stock news और काफ़ी अलग अलग चीज़ें इस चैनल पे रेगुलर बेसिस पे प्रोवाइड होती रहेंगी। और अगर आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जो कि डिविडेंड इन्वेस्टमेंट पसंद करता है तो उसके साथ ही वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी ये टाटा मोटर्स वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट साबित हो सकती है फॉर द फ्यूचर। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।